नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में हम बात करेंगे तेलंगाना के तीन दिवसीय दौरे से rahul gandhi की बड़ी लोकप्रियता की, यूपी में शुरू हुई देश की पहली रैपिड ट्रेन की, वोट देने का अधिकार छिन जाने को लेकर अखिलेश यादव के बयान की, राजस्थान में गहलोत और पायलट के बने प्यार की मिसाल की, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, मोदी जी ने कुनबा तोड़ा प्रियंका के बयान की। बात करेंगे क्या सच में बीजेपी बंदूक की नोक पर अधिकारियों के दस्तखत करवाती है। इसके साथ ही और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, मोदी जी ने कुनबा तोड़ा। राजस्थान में बोली priyanka gandhi, कहा पूरी भाजपा टूटी हुई लेकिन कांग्रेस एकजुट। यूपी के गाजियाबाद में पीएम नरेंद्र मोदी ने किया रैपिड एक्स ट्रेन का उद्घाटन। साथ ही कहा मुझे छोटे सपने देखने की आदत नहीं और ना ही मरते मरते चलने की। लोकसभा चुनाव 2024 में भाजपा सत्ता में आई तो छिन जाएगा वोट देने का अधिकार। शाहजहांपुर में मोदी सरकार पर बरसे सपा प्रमुख अखिलेश यादव। तेलंगाना में बीआरएस सरकार को उखाड़ फेंकेंगे कांग्रेस नेता rahul gandhi का बयान, बोले यहां केवल कांग्रेस के बब्बर शेरों की ही सरकार होगी। बंदूक की नोक पर हीरानंदानी से पीएमओ ने लिया हलफनामा, टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा का बीजेपी पर आरोप, बोले मुझे फंसाने की हो रही साजिश। राजस्थान में लाल डायरी का मुद्दा एक बार फिर हुआ ओपन, बर्खास्त मंत्री राजेंद्र सिंह गुढ़ा बोले ईडी को सौंपेंगे लाल डायरी, उसमें कांग्रेस को जीत नहीं जेल होगी। मुसलमानों ने एक सुर से उठाई मांग, कहा अयोध्या में राम मंदिर के जन्मभूमि पूजन की तरह धन्नीपुर मस्जिद का भी PM Modi करें शिलान्यास। न्यूजीलैंड के खिलाफ नहीं खेल सकेंगे ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या, इंजेक्शन लगाकर जल्द रिकवरी करने की हो रही कोशिश। चंद्रयान थ्री को लेकर इसरो चीफ ने दिया बड़ा बयान, बोले चांद की सतह पर रोवर फिर से हो सकता है एक्टिव। प्रधानमंत्री के लिफाफे में निकले इक्कीस रुपए, राजस्थान में बोली priyanka gandhi, कहा देश में यही हो रहा है, लिफाफा दिखाते हैं, काम की बारी आती है तो कुछ नहीं मिलता। अरब सागर में बन रहे चक्रवाती तूफान के हालात, रास्ता बदलकर गुजरात से टकराने की आशंका, हवा की रफ्तार बासठ से अट्ठासी किलोमीटर प्रति घंटा, मौसम विभाग ने दी चेतावनी। चेन्नई को वेनिस जैसा शहर बनाने की हो रही तैयारी, अब इसमें भी चलेगी नाव, किसी महानगर में पहली बार ऐसा प्रयोग। राजस्थान में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने दिया बयान, कहा गहलोत और मेरे बीच प्यार मिसाल बन चुका है, मिलकर लड़ेंगे चुनाव। देश भर में महिलाओं के छत्तीस लाख केस पेंडिंग, निर्भया केस के बाद जारी हुए कई आदेश, न पुलिस बदली न अदालत। सपा शासन में दलित स्मारकों को तोड़ा गया, लेकिन डबल इंजन सरकार ने सुरक्षा और सम्मान दिया, यूपी सीएम का विपक्ष पर निशाना।
शुक्रवार को लाल निशान के साथ बंद हुआ शेयर बाजार। सेंसेक्स 231 अंकों की गिरावट के साथ पैंसठ हजार तीन सौ सत्तानवे पर हुआ बंद। तो वहीं निफ्टी बयासी अंक फिसल कर उन्नीस हजार पाँच सौ बयालीस पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां। अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे नए भारत की बदलती तस्वीर की, क्योंकि अब देश के हर क्षेत्र में बदलाव देखा जा रहा है और इस बदलाव की कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को यानी बीते दिन यूपी के गाजियाबाद पहुंचे और वहां देश की पहली रैपिड ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने ट्रेन के उद्घाटन से लेकर रखरखाव तक चार महत्वपूर्ण बातों का जिक्र किया। क्या है वो महत्वपूर्ण बिंदु, देखिए ये रिपोर्ट। सबसे पहले प्रधानमंत्री ने कहा कि आज भारत की पहली रैपिड रेल सेवा नमो भारत ट्रेन शुरू हुई है। लगभग चार साल पहले मैंने Delhi Ghaziabad Meerut regional corridor project की आधारशिला रखी थी। मैं आज भी कहता हूँ, जिसका शिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम करते हैं। ये मेरठ वाला हिस्सा एक डेढ़ साल बाद पूरा होगा, उस समय मैं आपकी सेवा में मौजूद रहूंगा। मैंने तो बचपन रेलवे ट्रैक पर बिताया है, आज रेलवे का ये नया रूप मुझे सबसे ज्यादा आनंदित करता है। PM Modi ने कहा कि हमारे यहाँ नवरात्रि में शुभ कार्य की परंपरा है। पहले नमो भारत ट्रेन को आज मां कात्यायनी का आशीर्वाद प्राप्त हुआ है। नई ट्रेन के ड्राइवर से लेकर तमाम कर्मचारी महिलाएं हैं, हमारे देश की बेटियां हैं। ये भारत की नारी शक्ति के बढ़ते कदम का प्रतीक है। उन्होंने कहा कि इक्कीसवीं सदी का भारत हर सेक्टर में प्रगति की नई गाथा लिख रहा है। आज का भारत चंद्रयान को चंद्रमा पर उतार कर पूरी दुनिया में छाया हुआ है। कुछ समय बाद भारतीयों को लेकर गगनयान स्पेस में जाएगा। हम अपना स्पेस स्टेशन स्थापित करेंगे। वो दिन दूर नहीं जब हम पहला भारतीय चंद्रयान चंद्रमा पर उतारेंगे। आज का भारत एशियन गेम्स में सौ से ज्यादा मेडल जीत कर दिखाता है, फाइव जी लॉन्च करता है, लड़ाकू विमान बनाता है, समुद्र में तिरंगा फहराने वाला विक्रांत जहाज भी बनाता है। आज तेज रफ्तार वाली नमो भारत ट्रेन शुरू हुई है, वो भी मेड इन इंडिया। अंत में पीएम ने कहा कि मैं आज आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ, देंगे क्या? हाथ ऊपर करके बताइए, पक्का देंगे? जब जनता से हाँ में जवाब आया तो उन्होंने कहा, ये नई नई ट्रेनें आ रही हैं, ये आपकी हैं, इनको संभालने की जिम्मेदारी आपकी है। हमारी ट्रेनों को एक भी खरोंच नहीं आनी चाहिए। जैसे आप अपनी गाड़ी को संभालते हैं, ठीक वैसे ही इस ट्रेन को भी साफ सुथरा और सुरक्षित रखना है। इसके अलावा कार्यक्रम में यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ भी शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि साढ़े नौ साल में इस देश ने वर्ल्ड क्लास काम देखा है। वंदे भारत ट्रेन ने नए भारत का दर्शन कराया। आज पहली नमो भारत उत्तर प्रदेश को दी है। बारह लेन का एक्सप्रेस वे उत्तर प्रदेश में एक सपना था, लेकिन मोदी है तो मुमकिन है। एक तरफ PM Modi बीजेपी शासित राज्यों में नई सौगात देकर अपनी लोकप्रियता बढ़ा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस नेता rahul gandhi जनता के बीच अलग अंदाज में अपनी लोकप्रियता बढ़ा रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं rahul gandhi, देखिए इस रिपोर्ट में। कांग्रेस नेता rahul gandhi तेलंगाना में अपने चुनावी प्रचार के साथ साथ लोगों से सीधे मुलाकात कर रहे हैं।
ऐसे में शुक्रवार को उन्होंने एक टिफिन गाड़ी में डोसा बनाते हुए देखा। इसके बाद जनता को संबोधित करते हुए उन्होंने जातिगत जनगणना का मुद्दा फिर से उठाया। उन्होंने कहा कि देश में सबसे बड़ा मुद्दा जातिगत जनगणना का है। जातिगत जनगणना से इस बात की जानकारी सामने आएगी कि देश में कितने दलित, ओबीसी, आदिवासी और सामान्य वर्ग के लोग हैं। उन्होंने आगे कहा कि जब भी मैं जातिगत जनगणना की बात करता हूं तो ना तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ना ही तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर कुछ कहते हैं। हाल ही में bihar में जातीय सर्वे रिपोर्ट सामने आई, जिसमें पता चला कि राज्य की आबादी में ओबीसी की हिस्सेदारी 60 फीसदी से ज्यादा है। देश के 90 अफसरों में से सिर्फ तीन अफसर ओबीसी वर्ग के हैं, जो देश का केवल पाँच फीसदी बजट कंट्रोल करते हैं। क्या देश में ओबीसी की आबादी सिर्फ पाँच फीसदी है? PM Modi आपको ये सच्चाई नहीं बताना चाहते हैं, क्योंकि वह आपकी जेब से पैसा निकालकर अडानी जैसे लोगों की जेब में डालते हैं। राहुल ने आगे कहा कि मैं भाजपा के खिलाफ लड़ता हूं, इसलिए मेरे खिलाफ 24-25 मामले हैं। मेरी लोकसभा सदस्यता भी निलंबित कर दी गई थी। उन्होंने मेरा घर भी छीन लिया। जब वो मेरा घर ले रहे थे तो मुझे अच्छा लगा, मैंने खुशी से घर वापस दे दिया। मुझे घर की जरूरत नहीं है, पूरा भारत ही मेरा घर है। बीआरएस, बीजेपी और एआईएमआईएम तीनों को आड़े हाथों लेते हुए कांग्रेस नेता ने कहा कि ये तीनों पार्टियां मिली हुई हैं। जहां भी हम चुनाव लड़ते हैं, चाहे वो महाराष्ट्र हो, राजस्थान हो या असम हो, वहां पर भाजपा की मदद करने के लिए एआईएमआईएम अपने उम्मीदवार खड़े कर देते हैं। तेलंगाना में rahul gandhi तीन दिन तक मोदी सरकार पर जमकर बरसे। इसके बाद शुक्रवार को राजस्थान पहुंचे priyanka gandhi ने जनता के सामने बीजेपी के उन मुद्दों को रखा जो कहीं ना कहीं मोदी सरकार को बैकफुट पर ला रहे थे। तो priyanka gandhi ने कौन से मुद्दों का जिक्र किया है, देखिए इस खास रिपोर्ट में। सबसे पहले मनरेगा मुद्दे पर घेरते हुए priyanka gandhi ने कहा कि केंद्र सरकार ने रोजगार देने का कोई भी काम ढंग से नहीं किया। उन्होंने नए रोजगार देने के लिए मनरेगा को कम किया, लेकिन नए रोजगार नहीं दे पाए। महंगाई इतनी है कि बाजार जाकर खाली हाथ वापस आना पड़ता है। जिन कंपनियों से रोजगार मिल सकता था उन्हें भाजपा की केंद्र सरकार ने अपने उद्योगपतियों को बेच दिया। राजस्थान में पीएम फेस को लेकर प्रियंका ने कहा कि भाजपा वाले कहते हैं कि हमारा चेहरा नरेंद्र मोदी होंगे। जनता को उनसे पूछना चाहिए कि क्या वे प्रधानमंत्री पद छोड़कर राजस्थान के सीएम बनने आएंगे। उनका मकसद सिर्फ सत्ता में बने रहना है। उनकी नीति बन गई है गरीबों से खींचना और उद्योगपतियों को देना। भाजपा के कई नेता खुद को मुख्यमंत्री घोषित कर रहे हैं। कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, मोदी जी ने कुनबा तोड़ा, पूरी भाजपा टूट गई है। दूसरी तरफ कांग्रेस एकजुट है। भाजपा सरकार आएगी तो ओल्ड पेंशन स्कीम खत्म होगी। भाजपा सरकार आएगी तो सस्ते सिलेंडर का क्या होगा। केंद्र सरकार की नीतियों की वजह से इतनी मुश्किलें हैं, लेकिन गहलोत सरकार इन मुश्किलों से अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश कर रही है, क्योंकि केंद्र सरकार महंगाई पर कंट्रोल नहीं कर पा रही है। राजस्थान सरकार ने यहाँ के लोगों का जीवन आसान बनाया है। तो कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ हमेशा जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।